दोस्तों Brahmastra now highest grossing of the year of 2022। अगर हम लोग बॉलीवुड के हिसाब से देखें तो सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन चुकी है ब्रह्मास्त्र। कश्मीर फाइल का रिकॉर्ड इस मूवी ने तोड़ दिया है एज आ वर्ल्ड वाइड। जैसे कि गाइज आप लोगों को पता होगा, साल 2022 भाई साहब बॉलीवुड के लिए सही नहीं रहा। गिनती की मूवी ही हाथ में है जो हिट हुई है, कश्मीर फाइल, गंगूबाई और इसके अलावा भूल भुलैया। कश्मीर फाइल ने 340 करोड़ रुपए की वर्ल्ड वाइड में कमाई की थी, जो एक बेहतरीन नंबर था। लग रहा था कि कश्मीर फाइल का लगता है कि कोई रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाएगा, लेकिन दोस्तों ब्रह्मास्त्र ने वो करके दिखाया, क्योंकि शुरुआत में जिस तरीके से नेगेटिविटी हो रही थी, बायकॉट किया जा रहा था, तो लग रहा था कि ये मूवी भी बायकॉट गैंग वाले कर देंगे फ्लॉप, लेकिन नहीं दोस्तों, इस मूवी ने लगभग आप लोग कह सकते हो कि 10 दिनों के अंदर बजट के बहुत नज़दीक ये पहुंच चुकी है। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि बजट कब ये पास करेगी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं 10 दिनों का ऑफिशियल कलेक्शन बताना चाहता हूँ, क्योंकि मेकर्स का भी एक पोस्टर आ चुका है। क्या हुई कमाई, कहाँ कहाँ से कैसी कमाई हुई, net, India gross, world wide, overseas, पूरी बात आज के इस वीडियो में होगी। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों सबसे पहले मैं आपको कल का जो ऑफिशियल नेट कलेक्शन है उसके बारे में बताना चाहता हूं कि क्या रही कमाई। दोस्तों तकरीबन 5% की कमाई बढ़ी है अगर हम लोग डे 9 के हिसाब से देखें। डे 9 15.38 करोड़ रुपए की नेट इंडिया कमाई हुई थी। अगर हम लोग डे 10 देखें तो 16.05 करोड़ रुपए की कमाई हुई, यानी कि 16 करोड़ 5 लाख रुपए की कमाई हुई। हिंदी से ही अकेले इसने 15 करोड़ 30 लाख रुपए की कमाई की, तेलुगु से 54 लाख तो तमिल से इसने 21 लाख रुपए इसकी कमाई की। टोटल दोस्तों नेट में कमाई हो चुकी है 215 करोड़ 25 लाख रुपए, 215.25 करोड़ रुपए इसका कलेक्शन हो चुका है नेट इंडिया टोटल। वहीं गाइस अगर हम लोग बात करें कि हिंदी में कमाई कितनी हो चुकी है तो 196.65 करोड़, एक सौ छियानवे पॉइंट पैंसठ करोड़ रुपए। तेलुगु से 14 करोड़ 40 लाख रुपए, तो भाई साहब तमिल से 4 करोड़ 17 लाख रुपए। देखो काफी सारे लोग बोलेंगे कि बजट के हिसाब से ये कमाई कम है, लेकिन दोस्तों जिस तरीके से बॉलीवुड की आ, मिट्टी पलीत हो रखी थी उसके हिसाब से इस कलेक्शन को मैं ब्लॉकबस्टर कलेक्शन कहूंगा। अभी देखो भाई साहब इसने ग्रॉस कलेक्शन कितना कर लिया है 10 दिनों का। 10 दिनों का दोस्तों जो ग्रॉस कलेक्शन है वो है दो सौ तिरपन करोड़ पचहत्तर लाख रुपए, 253.75 करोड़, दो सौ तिरपन करोड़ रुपए इसने अपने बॉक्स ऑफिस में कमा लिया है एज आ ग्रॉस इंडिया। और दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि इस मूवी का कल के दिन का यानी कि डे 10 का ऑफिशियल Worldwide Collection कितना आया है, क्योंकि देखो भाई ओवरसीज में संडे की कमाई कम होती है, पिछले बार भी कम हुई थी और इस बार भी दोस्तों संडे की कमाई कम हुई है, लेकिन फिर भी दोस्तों as a trade figure 23 crore रुपए का ग्रॉस कलेक्शन सामने आया है। जी हाँ गाइस, 23 करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन सामने आया है। यानी कि दोस्तों हम लोगों ने जिस तरीके का आपको इस हफ्ते इस वीकेंड कलेक्शन बताया है। हालांकि पोस्टर जो आया है वो दोस्तों 10 दिनों का आया है, पिछले बार 7 दिनों का आया था। पिछले बार का हमारा जो कलेक्शन हम आपको बता रहे थे बिल्कुल सही साबित हो रहा था और प्रोड्यूसर ने वही फिगर दिया। अभी गाइस कितना दिया है प्रोड्यूसर ने फिगर, मैं पहले अपना बताना चाहता हूं कि मेरे हिसाब से कलेक्शन कितना हो चुका है। कल की गाइस कमाई यानी कि डे 9 की कमाई वर्ल्ड वाइड की 21 करोड़ रुपए थी। ग्रॉस कलेक्शन, ट्रेड कलेक्शन नहीं है क्योंकि प्रोड्यूसर अपना फिगर अलग देते हैं। तो दोस्तों कल इसने 23 करोड़ रुपए कमाई, यानी कि 2 करोड़ की इजाफा देखने को मिला। हमारी कमाई हो गई थी 9 दिनों की 339, आप लोगों को याद होगा तीन सौ उनचालीस। इसमें से दोस्तों अगर हम लोग 23 को ऐड करते हैं तो तीन सौ बासठ करोड़ हो जाता है, 362 करोड़। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मेकर्स ने कम ही दिया है। अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों मेकर्स की तरफ से 360 करोड़ रुपए का ऑफिशियल पोस्टर सामने आया है। आप लोग अयान मुखर्जी के स्टोरी पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा 10 days world wide box office gross 360 crore Brahmastra part 1 Shiva. जी हाँ गाइस, इस मूवी ने 10 दिनों में 360 करोड़ रुपए का वूपिंग कमाई कर लिया है। जो लोग कह रहे थे कि ये मूवी बजट तक भी नहीं पहुंच पाएगी, ये तमाचा है। लिटरली गाइस 10 दिन हुए हैं और मुझे लगता है कि ये 10 दिन और कमाएगी। जब तक विक्रम वेधा ना आ जाए तब तक आप लोग मानो ये कलेक्शन होता ही रहेगा। जी हाँ गाइस, इस मूवी ने 360 करोड़ रुपए की वूपिंग कमाई कर ली है। प्रोड्यूसर की तरफ से फिगर भी आ चुका है, हमारे हिसाब से तीन सौ बासठ करोड़ रुपए है। और अगर हम लोग ट्रेडों की माने, ट्रेड का कहना है कि 355 करोड़ रुपए की कमाई हुई है। और दोस्तों इस मूवी ने कश्मीर फाइल का लाइफ टाइम 340 करोड़ रुपए का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, बन चुकी है highest grossing of the year. दोस्तों आपको बता दूं कि जिस साल संजू मूवी रिलीज हुई थी, मेरे ख्याल से वो साल Sanju movie highest grossing of the year थी। हालांकि सलमान खान के पास सबसे ज़्यादा highest grossing of the year वाली मूवी है। तो दोस्तों ये रणबीर कपूर भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं और मेरे ख्याल से उनकी तीसरी मूवी है जिसने 300 करोड़ रुपए की कमाई की है। आपका क्या है कुछ कहना है इस पर बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।